हेलो दोस्तों, आप लोग को स्वागत है अपना चैनल raushan tutorial पर और मैं हूं आप लोग के साथ रोशन कुमार। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे पॉलिटिकल साइंस के जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन पे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? आप लोग के पास पाँच सेकंड टाइम है। तो एकल संक्रमणीय पद्धति। तो उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो एकल संक्रमणीय पद्धति। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है कि निम्न में से कौन सा साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? तो कौन सा साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? तो रामधारी सिंह दिनकर। तो निम्न में से कौन सा साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? तो रामधारी सिंह दिनकर। भारतीय संसद में अस्थायी समितियों की संख्या कितनी है? तो कितनी है? तो पैंतालीस है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संसद में अस्थायी समितियों की संख्या पैंतालीस है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो अनुच्छेद एक सौ दस में। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ दस में जो है धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? तो ये किसने कहा था? तो ये ऑस्टिन ने कहा था। ऑस्टिन ने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था। सिक्स नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि भारत संविधान, भारतीय संविधान को बनाने के लिए भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो टोटल बारह अधिवेशन हुए थे। तो भारतीय संविधान के बनाने के लिए भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो बारह।
राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो किसको देता है? राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को देता है। राइट ऑप्शन सी होगा। तो राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को। भारत के सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति के पद पर कौन रहे हैं? सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति के पद पर कौन रहे हैं? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहाँ के थे? तो बिहार के जीरादेई नामक जिले के। प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव सदैव लाया जाता है, तो कहाँ पे लाया जाता है? तो लोकसभा में लाया जाता है। राइट ऑप्शन बी होगा। तो प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव सदैव लाया जाता है लोकसभा में। दस नंबर क्वेश्चन कर है कि लोकसभा का विघटन कौन करता है? तो लोकसभा का विघटन कौन करता है? तो राष्ट्रपति द्वारा होता है। लोकसभा का विघटन कौन करता है? तो राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? कौन सा राइट ऑप्शन हो जाएगा? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो लोकसभा के प्रति। भारत के प्रधानमंत्री के लिए सेवानिवृत्त आयु कितनी रखी है? तो प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री कितने उम्र तक वो रह सकते हैं प्रधानमंत्री के पोस्ट पर? तो किसी भी उम्र तक वे रह सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन है? तो डॉक्टर नागेंद्र सिंह। निम्न में से कौन मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति करता है? तो कौन करता है? निम्न में से कौन मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति करता है? तो कौन करता है? राज्यपाल नियुक्ति करता है। निम्न में से झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी।
भारत के परीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? तो कौन होता है? तो नियंत्रक एवं महालेखा। भारत के परीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? तो नियंत्रक एवं महालेखा, राइट ऑप्शन बी। सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू। अब भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे। और संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो जवाहरलाल नेहरू। निम्न में से भारत का निर्वाचन आयोग है, तो कौन जो है भारत का निर्वाचन आयोग है? तो संवैधानिक निकाय जो है भारत का निर्वाचन आयोग है, तो राइट ऑप्शन डी होगा। तो निम्न में से भारत का निर्वाचन आयोग है तो संवैधानिक निकाय। इनमें से कौन लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन करता है? तो कौन करता है? तो परिसीमन आयोग करता है, राइट ऑप्शन डी होगा। इनमें से कौन लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन करता है? तो परिसीमन आयोग। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बीस का। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा क्या है? तो अंग्रेजी है, राइट ऑप्शन सी होगा। ठीक है, अंग्रेजी। इनमें से किस समिति के सदस्य राज्यसभा में नहीं लिए जाते हैं? इक्कीस नंबर क्या क्वेश्चन कर रहा है कि इनमें से किस समिति के सदस्य राज्यसभा में नहीं लिए जाते हैं? तो कौन सा समिति? लोकलेखा समिति, प्राकलन समिति, लोक उपक्रम समिति या इनमें से कोई नहीं? तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इक्कीस का? तो प्राकलन समिति का। तो इनमें से किस समिति के सदस्य राज्यसभा में नहीं लिए जाते हैं? तो प्राकलन समिति के सदस्य राज्यसभा में नहीं लिए जाते हैं। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में मध्य में धर्म चक्र का रंग कैसा है? तो कैसा है? तो गहरा नीला है। तो हमारे राष्ट्रीय ध्वज में मध्य में धर्म चक्र का रंग कैसा है? तो गहरा नीला। भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का है। तो भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का।
चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में गरम दल आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? तो भारत में गरम दल आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। भारत में गरम दल आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जाता है? सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, किसी भी सदन में। अब भारत में गर्म दल का पिता किसे कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है, ये भी याद रखना। प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया था? प्रथम जब लोकसभा चुनाव हुआ था कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया था? तो चौदह दल को जो है लोकसभा चुनाव में राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था। इनमें से किस उच्च न्यायालय की अधिकारिता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है? तो कौन से उच्च न्यायालय का? तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय का जो है अधिकारिता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है। निम्न में से डाक मतदान का अन्य नाम क्या है? तो डाक मतदान का अन्य नाम क्या है? तो प्रतिपुरुष मतदान। तो निम्न में से डाक मतदान का अन्य नाम क्या है? तो प्रतिपुरुष मतदान। इनमें से किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली नहीं है? तो किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली नहीं है? तो अरुणाचल प्रदेश में जो है पंचायती राज प्रणाली नहीं है। राइट ऑप्शन ए होगा। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी होती है? तो कोई भी राज्य में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी होती है? तो कितनी होती है? तो तीन वर्ष होती है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड में।